अब यह नियुए आप सभी का हमारे चैनल स्वागत है आज के स्वीडियो में हम इंपॉर्टन ठीयुरम प्रूफ कर रहे हैं थेयुरम क्या कहती है कि हमें प्रूफ करना है कि जो ट्रांस्फमेशन होता है को वीरियंट बेक्टर का वो ट्रांस्टिव होता है या फिर कि आपको पता ही है कोविरेंट वेक्टर क्या होते हैं जब आपका जो रियल सफिक्स होते हैं वो पेस पे लिखा जाते हैं उससे आपको क्या बोलते हैं कोविरेंट वेक्टर बोलते हैं तो हमने कोविरेंट वेक्टर ले लिए ए आई आई देखिए नीचे हैं बेस पर हैं या कोबिरियंट वेक्टर तुमनें तर्स लिया जो कोडिय में होता है ना हमने लिया है एक साइड फिर एकस डैस डैसा इंग डश नहीं है फिर वह तरासफॉर्मोरा डेस डबल डश और इसकी कर्रिसपॉंडिंग यहां पर सिर्फ अई है वह फिर फिर वह ना यह दो टासफ को खोड़ करता है यह हमारा theorem का मूटव है प्रूफ करने का मूटव है तो हम पहले केस में ले रहे हैं जब एकस आई से एकस डिश्ण होता है तो लौफ फास्व मिश्ण किया गएती है यहां से ब्सक्राइब यहां पर यह नीचे वह ऊपर आ जाते हैं तो डैलेक्स पी यह उपर तो पहला चीज रहेगा और नीचे गया जाएक ऑडल एक्स डेश एलफा कुषिन नम्बर फॉस्ट है कि सेकिंड जब एक्स है जब आप चेंज करेंगे ना एक्स डश आई से एक्स डवर्ल डश आई में तो फिर से लॉप ट्रास्पूशन लगाएंगे एक डबल डश आई किसके बराभर जागा एक्स अलफा आई के लिए अलफ डबल डश आई जो नीचे इदर वाला जो नीचे होता वो नीचे ही रहता है अब एक्विशन फॉस्ट से हम एक्स अलफा की वैले हम यहां पर रख सकते हैं अब रख देंगे अब इससे क्या जाएगा कैंसल आउट बचेगा सिर्फ क्या है एक डबल डश आई किसके सब्सक्राइब करेंगे तो सेके सेम लॉप प्रॉपर्टी को यह खोड़ गर्द तो आपको वही लिखना है क्लियरली एक्स डेस्ट से जब आप एक्स डबल डश आई में जाएंगे तो वी गेट सेल सेम लॉफ ट्रास्वमेशन हैंस इस ट्रांस्टिफ आई हो यह आपको समझने जरूर आया होगा अगर ऐसा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और हमारे चनल पर नया है तो इससे सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिक्शन बेल को जरूर प्रेस करें